महाराष्ट्र राज्य में वर्ष 2022-23 के खरीफ मौसम में 48 लाख बयालीस हजार हेक्टेयर क्षेत्र में सोयाबीन की फसल बोई गई है और फसल फूल आने की अवस्था में है, लेकिन कई जगहों पर सोयाबीन की फसल पर पीला मोजेक रोग की चपेट में आ गई है। लातूर के किसानों का कहना है कि उनकी फसल के ऊपर ये रोग काफी तेजी से फैल रहा है। वहीं एक किसान का कहना है कि आठ एकड़ में सोयाबीन लगाई थी, बुआई 15 जून को की गई, लेकिन तब गोगल गाय के कारण नुकसान हुआ और जो बचा वो अब पीला मोजेक की चपेट में आ गया है। दो बार कीटनाशक डालने के बाद भी कोई असर नहीं दिखाई दे रहा। किसानों का कहना है कि एक एकड़ सोयाबीन की बुआई से लेकर कटाई तक लगभग बीस हजार रुपए का खर्च आता है, लेकिन अब इस खर्च की वसूली हो पाएगी या नहीं, ये डर किसानों को सता रहा है। सोयाबीन मोजेक पार्टी वायरस के कारण होता है। सोयाबीन के साथ साथ यह अन्य दलहनी फसलों को भी प्रभावित करता है। रोग का प्रकोप मुख्य रूप से रोगग्रस्त बीजों के कारण होता है। इसके अलावा यदि तापमान बहत्तर डिग्री सेल्सियस से अधिक हो जाता है तो आमतौर पर रोग के लक्षण दिखाई नहीं देते। यदि रोग की गंभीरता बढ़ जाती है तो सोयाबीन की उपज 50 से 90 फीसद तक कम हो जाती है। उधर राज्य में जून से अगस्त तक हुई भारी बारिश से खरीफ की फसल को भारी नुकसान हुआ है। इसके लिए राज्य सरकार ने 3500 करोड़ रुपए की सहायता की घोषणा की है। प्रारंभिक अनुमान है कि सोयाबीन तूर की खरीफ फसल लगभग 10 से 12 लाख हेक्टेयर का नुकसान हो चुका है। Bureau report, market times TV.